हेलो my dear student, तो बच्चों आप सबका स्वागत है। बच्चों कल फिर मैंने आप लोगों को कुछ क्वेश्चन बनाने के लिए दिया था और आपने बनाया भी है। चलो उस क्वेश्चन का हम लोग सोल्यूशन देखते हैं कि उसका आंसर क्या होगा। आपने जो बनाया है क्या वो सही है या नहीं है, हम इसकी जांच करते हैं। चलिए एक एक करके सही प्रश्नों को देखते हैं। सबसे पहला प्रश्न मेरा ये था कि इसका IUPAC name क्या होगा। तो बच्चों इसमें देखो कि बाईसाइक्लो कंपाउंड है, तो इसमें देखो एक दो तीन चार पाँच छः साइक्लो कंपाउंड है, यह ब्रिज हेड हो गया। तो नेमिंग लिखो आप, बाईसाइक्लो, लेफ्ट साइड में कितने हैं, दो ब्रिज चैन साइड है, राइट साइड में भी दो है और मिडिल में एक भी नहीं है, तो टू टू जीरो। कुल कितने कार्बन है, तो एक दो तीन चार पाँच छः, तो नाम क्या हो जाएगा, हेक्सेन। तो फर्स्ट प्रश्न का नाम क्या हो जाएगा बच्चों, बाईसाइक्लो टू टू जीरो हेक्सेन। अब ये सेकेंड देखो, अब सेकेंड भी बाईसाइक्लो है और इसमें आप देख रहे हो कि नंबर ऑफ कार्बन एटम दोनों तरफ सेम है, एक दो तीन चार है, इधर एक दो तीन चार है, तो कहीं से भी काउंट नहीं कर सकते हैं। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस कार्बन का यह चैन है, बाईसाइक्लो है, तो लिखो बाईसाइक्लो, बाईसाइक्लो कितने कितने हैं, एक दो तीन चार, तो चार, एक दो तीन चार, चार, बीच में एक भी नहीं है, जीरो। कुल कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस का क्या लिखोगे, डीकेन। तो इसका नाम क्या हो गया, डीकेन। इसमें बच्चों आप कुछ मिस्टेक कर देते हो, यह देखो आपको कंफ्यूजिंग किया गया है, यह इससे लग रहा है कि आपको यह स्पाइरो है, जबकि स्पाइरो नहीं है। अगर सही से देखोगे तो आपको लगेगा तीन रिंग है, एक दो तीन रिंग है, लेकिन वह दो ही है। एक्चुअली है कैसे, तो देखो इसको, यह इस तरह से था और बीच में जो ब्रिज हेड होता है उस ब्रिज हेड को थोड़ा सा इन्होंने ऐसे कर दिया तो ये ओवरलैप हो गया इसके ऊपर, तो जिसके कारण से लग रहा है कि यह इससे साथ अटैच है, जबकि यह नहीं है, यह आपको ब्रिज हेड है जो आपको इस तरह से दिख रहा है। तो इसका नाम लिखोगे क्या होगा, तो दो रिंग है और ये ब्रिज हेड सेपरेट हो रहा है, तो बाईसाइक्लो कितने, एक दो एक दो, तो टू टू, बीच में एक है, एक, कुल कितने कार्बन है, तो एक दो तीन चार पाँच छः और एक सात है ना, तो हो जाएगा यह हेप्टेन। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट उसी तरह का क्वेश्चन ये भी है, यहाँ पर भी कंफ्यूजिंग कर दिया है, तो आप कंफ्यूज मत होना, यह दो रिंग ही है, तो इसका नाम लिखोगे बाईसाइक्लो टू वन और बीच में भी वन है, वन, कुल कितने कार्बन हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः, हेक्सेन।
अब इसमें देखो सेम क्वेश्चन यहाँ पर भी है, दो ही रिंग है। यह क्या है आपको ब्रिज चैन साइड ही है जो ब्रिज हेड से निकला हुआ है। तो लिखो बाईसाइक्लो कितना हो गया, एक एक एक, तीनों तरफ एक एक ही है, और कुल कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच हो गया पेंटेन। अब इसमें देखो, यह तो मैंने बनाया भी था आपको, फिर भी देखो इसको कैसे करोगे आप। तो इसमें बच्चों इधर देख रहे हो एक सब्स्टिट्यूएंट लगा हुआ है, तो इसमें आप काउंटिंग सब्स्टिट्यूएंट की तरफ से नहीं करो। काउंटिंग के लिए मैंने रूल बताया था कि जिधर अधिक संख्या में कार्बन होगा उधर से काउंटिंग करते हुए हम सब्स्टिट्यूएंट वाले की तरफ मूव करेंगे हम, अगर डिफरेंट नंबर में कार्बन हो तो। अगर मान दोनों तरफ सेम हो तो हम क्या करेंगे, जिधर सब्स्टिट्यूएंट लगा हुआ हो उधर से हम काउंटिंग कर लेंगे। तो इसमें काउंटिंग यहाँ से करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और ये नौ, तो आठ पे मिथाइल ग्रुप लगा है। तो पहले आप सब्स्टिट्यूएंट का नाम लिखते हो, तो लिखो एट मिथाइल बाईसाइक्लो, कुल कितने, एक दो तीन चार, तो चार, इधर एक दो तीन, तो तीन, मिडिल में जीरो, कुल कितने कार्बन नौ, तो हो गया यह नोनेन। ठीक है, अब ये क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन में भी देखते हो कि यहाँ पर लगा हुआ है सब्स्टिट्यूएंट, लेकिन यह ब्रिज हेड पे लगा हुआ है, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। तो काउंटिंग आप ब्रिज हेड से करो और जिधर अधिक संख्या में सब्स्टिट्यूएंट उधर से होते हुए यहाँ पे चलो। ठीक है, दो तीन चार पाँच छः सात और ये बीच में आठ, कल ये आठ में मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है तो एट मिथाइल, ठीक है, और लगाओ बाईसाइक्लो, है ना, बाईसाइक्लो दो, मिडिल में एक है और कुल कितने हैं आठ, तो हो गया ऑक्टेन। अब इसका देखो, ये तो बहुत सिंपल है, सीधा लिखोगे बाईसाइक्लो कितने एक दो तीन, तो तीन, इधर कितने एक, बीच में कितने जीरो, कुल कितने कार्बन हो गया, तो एक दो तीन चार पाँच छः, तो हो गया हेक्सेन। अब इसका देखिए, अब इसमें भी क्या है आपको नॉर्मल सा है यह, तो लिखो बाईसाइक्लो क्योंकि दो साइकिल है, और इधर कितने कितने कार्बन है, तो लेफ्ट साइड में देखो एक दो तीन है, तो तीन, राइट साइड में भी दो है और बीच में एक है, कुल कितने कार्बन है, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ हो गया ऑक्टेन।
अब इसका देखिए, अब दो साइकिल है तो बाईसाइक्लो हो गया, बाईसाइक्लो एक दो एक दो एक दो, तो दो दो दो, कुल कितने कार्बन हो गए आपको? तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो हो गया आठ, तो ऑक्टेन। अब इसका देखिए, यह बच्चों दो साइकिल है, लेकिन यह क्या है आपको एक कार्बन एटम से सेपरेट हो जाता हो गया स्पाइरो। लिखोगे आप स्पाइरो। कितने हैं? एक दो तीन, तो तीन, एक दो तीन चार पाँच, तो थ्री और फाइव, कुल कितने कार्बन हो गया? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और नौ हो गया, तो लिखोगे नोनेन। अब इसका देखिए, इसमें भी सेम वैसा ही है, तो यह भी रिंग है, लेकिन एक ही कार्बन सेपरेट हो गया तो हो गया स्पाइरो। तो लिखोगे आप स्पाइरो ब्रैकेट एक दो तीन तीन एक दो तीन चार पाँच, थ्री और फाइव, कुल कितने कार्बन हो गया आपको? तो देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो हो गया ये भी नोनेन। ठीक है, तो ये बारह क्वेश्चन हो गया, दो क्वेश्चन और है तो उसको भी देखिए। अब इसमें भी देख रहे हो कि आप दो रिंग है, लेकिन वह रिंग क्या हो रहा है, एक कार्बन एटम सेपरेट हो रहा है, तो यह क्या हो गया आपको स्पाइरो। तो लिखो स्पाइरो, कितने कितने कार्बन है? एक दो तीन चार पाँच, और ये एक दो तीन चार, तो चार पाँच, कुल कितने कार्बन हो गया आपको? तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, डिकेन। अब इसका देखिए, इसमें देख रहे हो आप दो रिंग है, लेकिन दो रिंग को क्या कर रहा है, दो अलग अलग कार्बन एटम सेपरेट कर रहा है, तो यह हो गया बाईसाइक्लो। तो बाईसाइक्लो कितने कितने कार्बन है बीच एंड साइड में, तो देखो बीच में एक दो तीन है, इधर दो है, तो लिखो डिसेंडिंग ऑर्डर में थ्री टू टू, और कुल कितने हो गया, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो हो जाएगा इसका नाम नोनेन। ठीक है, तो इस तरह से आप इसको बना सकते हो। देखो कितना सही हुआ आपको, और मुझे बताओ कि आपका कितना सही हुआ है। ठीक है, thank you.